तो इस क्वेश्चन में क्या है, A alone can do a piece of work in thirty days and B alone can do the same work in sixty days. तो देखिए ए क्या करता है, उसी काम को तीस दिन में करता है और बी क्या करता है, उसी काम को सिक्सटी डेज में करता है। If they work together for a five days, वो क्या करते हैं दोनों एक साथ पाँच दिन क्या करते हैं, काम करते हैं। तो बताना क्या है, what what fraction of the work will be left. तो बताना क्या है कि कितना काम बचा होगा, आपको ये बताना होगा, ठीक है, फ्रैक्शन में। देखिए बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। देखिए ए क्या करता है, ये उस काम को तीस दिन में करता है और बी क्या करता है, उस काम को सिक्सटी डेज में करता है। तो इनका एलसीएम लीजिए, तो एलसीएम क्या होगा, देखिए थर्टी और सिक्सटी का एलसीएम क्या होगा, ले, ले लेते हैं। तो टू फिफ्टीन जा और थर्टी जा, इसके बाद क्या आएगा टू फिफ्टीन जा और इसके बाद क्या आएगा थ्री फाइव जा फाइव जा और फाइव वन जा, ठीक है। तो इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, फाइव टू जा टेन और थ्री टू जा सिक्स और टेन और सिक्स सिक्सटी। तो एलसीएम कितना आ गया, सिक्सटी आ गया। मीन्स कि टोटल वर्क कितना है, सिक्सटी यूनिट है। कितना है, सिक्सटी यूनिट क्या है, टोटल वर्क है, ठीक है। अब एफिशिएंसी निकाल लीजिए, तो एक दिन में कितना काम करता होगा, देखिए टोटल वर्क क्या है, सिक्सटी है। एक दिन मतलब कितने दिन में काम कंप्लीट करता है, तीस दिन में काम कंप्लीट करता है। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, टू यूनिट्स आएगा। तो एक दिन का काम कितना आ गया, टू यूनिट्स आ गया, ठीक है। अब बी का निकाल लीजिए, तो बी क्या करता है, सिक्सटी यूनिट काम है और कितने दिन में करता है, साठ दिन में क्या करता है, वो करता है। तो एक दिन का काम कितना आ गया, एक यूनिट आ गया, ठीक है। दोनों क्या करते हैं, पाँच दिन तक क्या करते हैं, काम करते हैं मिलके, ठीक है ना। दोनों क्या करते हैं, पाँच दिन तक काम करते हैं। तो बस इसको ऐड कर लीजिए, तो टू प्लस वन करेंगे तो कितना होगा, थ्री होगा। तो थ्री यूनिट क्या होगा, एक दिन का काम हो गया दोनों का, ठीक है। इंटू करिए कि फाइव से, क्योंकि पाँच दिन काम किया है, तो कितना आएगा, फिफ्टीन यूनिट्स। तो फिफ्टीन यूनिट्स क्या कर लिया, काम कंप्लीट कर लिया है। अब उससे आप क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि रिमेनिंग काम, रिमेनिंग काम का आपको फ्रैक्शन बताना है। तो देखिए आपको पता है टोटल काम क्या आ गया आपका, सिक्सटी आ गया, ठीक है। तो सिक्सटी में से क्या करिए, अब सिक्सटी में से क्या करिए, सबसे पहले फिफ्टीन को माइनस करिए। तो सिक्सटीन में से क्या करिए, फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो कितना आएगा आपका, फोर्टी फाइव आएगा। क्या आएगा, फोर्टी फाइव आएगा, ठीक है। आपको रिमेनिंग काम का फ्रैक्शन बताना बताना था, तो फोर्टी फाइव और आपको क्या है, सिक्सटी क्या था आपका टोटल काम था, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, फाइव नाइन जा और फाइव ट्वेल्व जा, ठीक है, और थ्री थ्री जा और थ्री फोर जा, ठीक है। तो फ्रैक्शन क्या आ गया आपका, थ्री अपॉइंट फोर क्या आ गया, इसका फ्रैक्शन आ गया। ओके दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, थ्री अपॉइंट फोर क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो इस तरीके से सॉल्व करना एक बार देख लीजिएगा, आपको फिर से ईजिली समझ में आ जाएगा। ओके दोस्तों।